Welcome students. तो लास्ट वीडियो जब हमने स्टार्ट किया था रॉबर्ट विटेकर का फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, तो उसमें हमने ऑलरेडी थ्री क्राइटेरियाज कवर कर लिए हैं, which was क्या थे, which was body organisation, body symmetry and germinal layer. ये तीन चीज़ें हमने ऑलरेडी कवर की हैं और इन तीनों की जो डिफरेंट है, मतलब क्या मीनिंग है, बॉडी सिमेट्री में कौन-कौन से अलग-अलग थ्री टाइप्स थे, germinal layer, ectoderm, endoderm, mesoderm, ये सब हमने कवर कर लिया है और इसी को कंसीडर करके भी ऑर्गेनिज्म क्लासिफाई होते हैं, ये हमने देख लिया। बचे हैं अब दो criteria, that is body cavity और बॉडी सेगमेंटेशन, जो हम आज कवर करेंगे। But before starting with that let's take a quick revision, क्या हमने सीखा हमारे फर्स्ट वीडियो में। हमने फर्स्ट वीडियो में देखा कि हमारा जो बॉडी है उसका सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, सेल, टिश्यू, ऑर्गन, और जब ऑर्गन्स में कोऑर्डिनेशन होने लगेगा तो उनको हम बोलते हैं ऑर्गन सिस्टम। उसके बाद हमने उनको क्या दिए, जैसे आपको अपने एग्जाम में आपके आंसर, जैसे जिस क्वालिटी ऑफ आंसर जो आप लिखते हो उसके हिसाब से आपको ग्रेड दिए जाते हैं, वैसे ही depending upon the cell organisation हमने ऑर्गेनिज्म को क्या दिया, ग्रेड दिए, protoplasmic, cellular, cell tissue, tissue organ, organ system. ये सब जो मैंने आपको सिखाया, I don't know आपको डाउट ये आया कि नहीं, बट मुझे है ये doubt. Can you just give me, uh, इसका आंसर क्या है मुझे बताइए। मैं, मैंने एक एग्जाम्पल दिया पैरामोशियम का। Paramecium is a unicellular organism, I can say, वही है ना, फ्रॉम किंगडम प्रोटिस्टा। तो अब इस ऑर्गेनिज्म में तो यूनिसेलुलर मतलब एक ही सेल है, और मैं उसको क्या बोलती हूँ, ऑर्गेनिज्म, ठीक है, मैं उसको ऑर्गेनिज्म बोलती हूँ। और वही अगर मैं मान लीजिए मैं अपनी बॉडी से आरबीसी निकाल कर दूँ आपको, नर्व, एक न्यूरॉन दूँ, वो भी तो एक ही सेल है, यूनिसेलुलर ही है, मैं उसको ऑर्गेनिज्म क्यों नहीं बोलती? What, what is the difference? कि एक वही एक सेल जो अमीबा में प्रेजेंट है, अमीबा उसको हम लोग अमीबा को क्या बोलते हैं, organism. Why not it, why not एक आरबीसी और एक न्यूरॉन को हम क्यों नहीं बोल रहे हैं? Can you guess why? मुझे पता है आप सभी को पता है ये बात, इसके आंसर आपको सबको पता है। या the difference is, किसी ऑर्गेनिज्म को ऑर्गेनिज्म बोलना या मतलब उसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म इसलिए हम तभी बोल सकते हैं कि फर्स्ट क्वालिटी है That organism should be able to survive, exist. अगर मैं ये आरबीसी, मैं ये न्यूरॉन्स को बाहर निकाल के रख दूं, ये मर जाएंगे। But in case of amoeba नहीं, वो अपना लिविंग प्रोसेस चालू रखेगा, उसकी लाइफ प्रोसेस होती रहेंगी। उसके पास भले एक सेल है बट उससे ही उसका सारे प्रोसेस हो रहे हैं। As I already told you in my first video कि रिप्रोडक्शन, डाइजेशन, न्यूट्रिशन, सारी, अ, लाइफ प्रोसेस उसके एक सेल से हो रही हैं। Where in case of RBC and neurons, अगर मैंने उन सेल्स को बाहर निकाल के रख दिया, they won't be able to survive, वो मर जाएंगे। So that's why the quality, जो सबसे पहली क्वालिटी है किसी ऑर्गेनिज्म को, एक किसी, अ, सेल को, किसी, अ, किसी सेल को लिविंग ऑर्गेनिज्म बोलने की, ऑर्गेनिज्म बोलने की, की फर्स्ट क्वालिटी है able to exist, able to survive. तो मैंने वही एग्जाम्पल आपको दिया अमीबा और एक मेरे आरबीसी या न्यू, नर्व सेल न्यूरॉन का एक एग्जाम्पल देके आपको। तो ये डाउट मुझे आया था, I think आपको भी आना चाहिए, and this is the answer for it. After that हम प्रोटिस्टा की तरफ गए और उसमें जो है प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन था, मतलब एक ही सेल से सब कुछ होना है। So you have to see कि वेदर एक ही सेल से सब हो रहा है, क्या हो रहा है, वो सब आपको देखना है। To, to classify any, any organism you have to see whether it is a unicellular और अ मल्टी सेलुलर। तो वो हमने एक देख लिया। उसके बाद भी हमने, उसके बाद हम बढ़े मल्टी सेलुलर की तरफ। अब मल्टी सेलुलर में भी बड़े डिफ-, बड़े, अ, अलग-अलग डिफरेंट टाइप्स हैं। फर्स्ट हमने क्या देखा, टिश्यू का एग्रीगेशन हो गया, ऑर्गन्स नहीं बने, तो क्या बन, बना, क्या ग्रेड दिया उसको, सेलुलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन। फाइलम कौन सा था, पोरीफेरा, मतलब इसमें नो टिश्यू और नो सेल कोऑर्डिनेशन। उसके बाद हमने देखा था मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में ही फाइलम नाइडेरिया, और उसमें क्या हुआ था, उसमें जेलीफिश का एग्जाम्पल लिया और सारे जो उसके जो उसके पास, इस जेलीफिश के पास टिश्यूज हैं और वो क्या कर रहे हैं, अपना अपना काम कर रहे हैं, अभी भी ऑर्गन फॉर्म नहीं हुआ है, तो हमने इसको क्या ग्रेड दे दिया, सेल टिश्यू ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद हम थोड़ा और आगे बढ़े जब ऑर्गन्स बन चुके हैं, मतलब टिश्यू आए और ऑर्गन्स भी बने, और एग्जाम्पल हमने लिया प्लेनेरिया का। बट इसमें क्या था, सारे ऑर्गन्स अपना अपना मर्जी का काम करते जा रहे हैं, कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है उनमें, तो मैंने उनको क्या ग्रेड दिया, टिश्यू ऑर्गन ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद हम बढ़े organ system, that is we are talking about us. इसमें क्या हमने देखा, कंप्लीट और I can say well developed brain है, ऑर्गन्स है, और यस हमें कोऑर्डिनेशन है, और हमें that's why we are able to perform life process, मतलब हम हाईली एडवांस्ड हैं। और एग्जाम्पल हमने किसके देखे, dog, frog and of course us.
एंड देन हम बॉडी सिमेट्री की तरफ बढ़े। बॉडी सिमेट्री को अगर मैं एकदम नॉर्मल लैंग्वेज में बोलूं तो इसका मतलब यही हुआ कि उसको कट करना है, अगर दो इक्वल हाफ मिलते हैं तो उसकी सिमेट्री आपको देखनी है। अमीबा में क्या था, कुछ भी करो नहीं मिलने वाला, तो एसिमेट्रिकल में डाल दिया उसको। कौन सी क्लास में डाला था? एसिमेट्रिकल में। रेडियल में मतलब ऐसा इमेजिनरी एक्सिस जो रेडियस से प्रोवाइडेड, हाँ, it is radius should pass with, it should pass with radius only, and if you are getting two equal halves then the, the organism is coming into the category of radial symmetry. An example किसका था? स्टारफिश का, जिसमें क्या प्रेजेंट था? मल्टीपल प्लेन ऑफ सिमेट्री। उसके बाद हम आए जिसमें क्या था? बायलेटरल सिमेट्री। मुझे ऐसे काटना तो पॉसिबल नहीं है, ऐसे भी नहीं, because you will not get two equal halves. आपके पास मुझे काटने के लिए सिर्फ एक ही इमेजिनरी एक्सिस है, that is this, that is bilateral symmetry. फिर हमने पढ़ा जर्मिनल लेयर। हमारी सबकी एम्ब्रियोनिक स्टेज में जब हम एक सेल थे, जब जाइगोट फॉर्म में थे, हम एक ही सेल थे, फिर इसमें डिवीजन होते गए, सेल डिवीजन, और हमारे सेल्स ने खुद को, जर्म लेयर ने खुद, जर्म सेल्स ने खुद को डिफ्रेंशिएट किया तीन लेयर्स में, एक्टो, मीजो एंड एंडो। और एक्टो, मीजो एंड एंडो में क्या, अगर तीनों प्रेजेंट है तो ट्रिप्लोब्लास्टिक और दो प्रेजेंट है तो डिप्लोब्लास्टिक। तो ये हमने किया था, already we have covered this. So now today we'll start with the, uh, remaining param, uh, remaining criteria, that is body segmentation. अब बॉडी सेगमेंटेशन मैं आपको कैसे समझाती हूँ, देखिए मुझे अभी ये मेरी बॉडी, अगर आप मुझे सेगमेंट्स में काटोगे, can you, will you get the repetitive, uh, segments only? बिल्कुल नहीं। अगर तुमने मुझे यहाँ से काटा तो आइज तो गई, क्या दोबारा आइज आएगी? बिल्कुल नहीं। ये तो मेरे केस में बिल्कुल पॉसिबल नहीं है कि you will get repetitive segments. In case of earthworm definitely you will get, and maybe some organs भी रिपीट होंगे। तो ये बॉडी सेगमेंटेशन क्या है? When you will cut the organism into smaller parts और you into segments, you will get repetitive. और अर्थवर्म में क्या होता है कि वो उसमें ना रिपीट होता है एक ही, मतलब इसको काटा ना, फॉर एग्जांपल दिस, ये फॉर एग्जांपल ये, ये जब इसको कट करेंगे ना तो आपको एक रिपीटेटिव एक स्ट्रक्चर मिलेगा, मतलब एक जैसे दिखने वाले। In, in our case it is not possible. तो बॉडी सेगमेंटेशन भी एक क्राइटेरिया होता है किसी ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करने का। तो इसका एग्जाम्पल क्या है? अर्थवॉर्म, ठीक है, from the phylum Annelida. And very important that is body cavity. ये हमारा लास्ट क्राइटेरिया है बॉडी कैविटी। बॉडी कैविटी को बोलते हैं सिलोम। बॉडी कैविटी क्या होती है? The cavity between the body and the internal organs. In our embryonic stage, these, uh, body cavity is formed by the mesoderm or gut. अब मैं आपको बताती हूँ ये जो बॉडी कैविटी का एक्चुअल डेफिनेशन क्या होगा? वो कैविटी आप उन्हीं उसी उसी चीज़ को बॉडी कैविटी कंसिडर करोगे जिसकी लाइनिंग मीजोडर्म से होगी, वरना वो कैविटी नहीं है। अब ले, ले लीजिए मेरा example, if you will cut me और मेरा किडनी, लीवर और सारे ऑर्गन्स मेरे निकाल दोगे, यू आपको क्या मिलेगी? कैविटी मिलेगी, खाली जगह मिलेगी। उसी खाली जगह को बोलते हैं बॉडी कैविटी और सिलोम। अब ये जो मैंने बोला, let's, let's just understand from this particular diagram. अभी इसमें क्या है देखो बच्चों, आप सबसे वाला बाहर वाला लेयर जो ऑरेंज कलर का आपको दिख रहा है वो क्या है? एक्टोडर्म, ठीक है। फिर ये जो ग्रीन है दैट इज एंडोडर्म। एंडोडर्म मतलब मेरी एलिमेंट्री, मेरे ऑर्गन्स की इनर लाइनिंग। अभी अगर किडनी को अगर तुमने कट किया तो मैं ऐसे बोल सकती हूँ ना कि इसको कट करने के बाद यू कैन पेंट ना, तो वो जो इनर, इनर लाइनिंग बनी हुई है उसको क्या, वो किससे बनी हुई है? एंडोडर्म से। तो ये हो गई। तो जो ये ग्रीन वाला स्ट्रक्चर है, जो ग्रीन कलर के जो सेल्स दिखेंगे, लेयर दिखेगी, उसको बोलते हैं एंडोडर्म। और देखो यहाँ पे, और ये जो रेड कलर का है सारा उसको बोलते हैं मीजोडर्म। और ये जो वाइट वाइट आपको इधर दिख रहा है, it is body cavity. In humans we have body cavities. देखो thoracic, abdominal, pelvic, spinal, dorsal cavity. So these are the examples of body cavity which is present in humans. तो हम किस क्लास में आते हैं, मतलब अब बॉडी कैविटी इस, किसी ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट है नहीं है, इसको आधार मान के, इसको कंसिडर करके भी ऑर्गेनिज्म क्लासीफाई होते हैं। तो in our case cavity is present, so we are coming in the category of coelomate. जब नहीं होगी, जिस ऑर्गेनिज्म में, अ, सिलोम नहीं है, मतलब बॉडी कैविटी नहीं है, एसिलोमेट। और कई में कुछ अलग तरीके से होती है जो मीजोडर्म और, अ, से नहीं बनी होती, उसको बोलते हैं सूडोसेलिम, सूडोसिलोमेट, सॉरी सूडोसिलोमेट। तो animals with true body cavity that is us, तो हमारे में है। एसिलोमेट अब्सेंट है ही नहीं, और सूडो में है, बट उसके लिए अल-, अभी आपको मैं समझाती हूँ कि तीनों में फर्क क्या है। अभी ये देखो बॉडी कैविटी का example. First example is coelomate, मतलब ह्यूमन के में जो है, अर्थवॉर्म में जो है। अभी देखो इसमें क्या है, ये जो रे-, अ, जो आउटर दिख रहा है दैट इज एक्टोडर्म, जो रेड दिख रहा है दैट इज मीजोडर्म, ये मीजोडर्म है, ये एक्टोडर्म है।
और ये जो ये इधर है ना, ये वाला हिस्सा, दैट इज एंडो। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे फॉर्म हुई है, that is cavity. In case of pseudo, pseudo में आप ये भी तो बोल सकते हो कि मैम ये कैविटी, ये क्यों नहीं है कैविटी, आप इसको क्यों नहीं कंसिडर कर रहे हो? बिकॉज यहाँ पे मीजोडर्म से ये अटैच नहीं है, इनकी कोई मीजोडर्म की लाइनिंग नहीं है, जो कि मैंने क्लियर कट आपको इसके पहले वाली स्लाइड्स में बोल दिया था। आप उन्हीं को बॉडी कैविटी समझोगे जहाँ पे मीजोडर्म की लाइनिंग होगी। यहाँ पर है बिल्कुल नहीं है, और यहाँ पे देखो अलग-अलग हैं, तो ये क्या है, सूडो कैविटी है इनकी। और इन दिस केस है ही नहीं, बिल्कुल नहीं है। इनको क्या बोलते हैं हम, सूडो, सूडोसिलोमेट। पहले वाला एग्जाम्पल है सिलोमेट, उसके बाद pseudo coelomate and last one is acoelomate. तो अब जो है ऑर्गेनिज्म किस, किस तरीके की इसमें सिलोम प्रेजेंट है, कैसी कैविटी है, again they are classified. Coelomate है अगर कैविटी है तो सिलोमेट, नहीं है एसिलोमेट, और एक, एक, एक और टाइप है जिसको बोलते हैं सूडोसिलोमेट। तो these are the five criteria of five kingdom classification. So now we will take quick revision of this with a small video. So you have to see this video and then we can proceed further. Depending upon these five criteria of, uh, germinal layer, body organization, body symmetry, body segmentation and presence of body coelom, the organism can be classified into different class, different phylums. तो जो किंगडम एनिमेलिया है उसमें ये सारे फाइव क्राइटेरिया को आधार मानकर उसको कंसीडर करके आपके सारे ऑर्गेनिजम्स को टेन फाइलम में रखा गया है, which you are going to learn in this chapter. तो जो अभी तक हमने कंप्लीट किया वो सब बेसिक था। ये क्यों मैंने किया, what was my aim? मेरा एम ये था, अगर आगे जब मैं अगर आपको फाइलम कॉर्डेटा एक्सप्लेन करूंगी, and if I say the organism have bilateral symmetry, you should be able to understand कि मैम क्या बोलना चाहती है हमें। So that's why this basics needs to be clear before we will start with actual animal classification. वो सब भी हम धीरे-धीरे करेंगे, बट अब हम एक लेट्स रिवाइज जो अभी हमने सब कुछ, ये सब कुछ सीखा with a video.
Criteria for five kingdom system of classification.
The traditional system of animal classification had two kingdoms. Nowadays, a new system of animal classification called Five Kingdom Classification is being followed. It is proposed by scientist Robert Whittaker in 1969. It includes Kingdom Monera, Kingdom Protista, Kingdom Fungi, Kingdom Plantae and Kingdom Animalia. This system of classification is made on the basis of criteria such as body organization, body symmetry, body cavity, germinal layers, body segmentation, etc. Body organization. It suggests how the organism's body is formed. In unicellular organisms like amoeba and paramecium, all functions are performed by same cell and so the body organization of unicellular organism have protoplasmic grade organization. There are some multicellular organisms such as sponges in which there is just aggregation of cells and so no tissues or cellular coordination exist. Such animals are said to have cellular grade organization. In some multicellular organisms such as jellyfish, there are separate tissues to perform various body functions. There is well-established coordination between these cells. They show cell tissue grade organization. In some multicellular organisms such as planaria, tissues are organized to form some organs. However, complete organ system is not present. Such organization is tissue organ grade organization. All other multicellular animals like human, frog, etc. have dedicated organs for performing specific functions. Therefore, they show organ system grade organization. Body symmetry. When an animal appears similar from both sides of an imaginary axis, then we say that it has symmetrical body. In humans, cow and similar animals, there is one plane of symmetry. Such animals are said to have bilateral symmetry. In starfish, coral polyp, there can be multiple planes of symmetry passing through the central axis. Such animals are said to have radial symmetry. Other animals such as amoeba, paramecium, sponges does not have symmetrical body. These are said to have asymmetrical body.
Germ layers. The germ layers develop early in embryonic life. The germ layers give rise to different tissues in the body. In many multicellular animals, there are three layers, that is, ectoderm, endoderm and mesoderm. Such animals are said to be triploblastic. In other animals, there are only two germ layers, the ectoderm and the endoderm. Such animals are called diploblastic. Body cavity. The fluid-filled space between the body walls and gut wall is called body cavity or coelom. Animals having true body cavity lined by mesoderm from all sides are eucoelomate. For example, annelids, molluscs, arthropods, echinoderms and chordates are examples of eucoelomates. Animals which have cavity, however, gut wall is not lined by mesoderm, then the animals are pseudocoelomate. For example, Aschelminthes. Animals in which cavity is absent are acoelomate. For example, Porifera, Cnidaria, Platyhelminthes, etc. Body segmentation. If it is possible to divide the animal body into series of smaller repetitive segments, then such animal is said to have segmented body. For example, annelids like earthworm. I hope you have understood this video very well. Thanks for watching this video.
So with this video, everything is now clear. Your classification, basic of classification, criteria of classification clear. पांच जो आपके क्राइटेरिया थे, body organization, body symmetry, body segmentation, body cavity and germinal. तो ना ये सब कुछ अब क्लियर हो चुका है with this video. In that video उन्होंने कुछ स्पीकिंग समथिंग लाइक आर्थ्रोपोडा, एनिलिडा, हेमिकॉर्डेटा, ये सब कुछ आप सीखेंगे। अब जब ये आपका बेस क्लियर हो चुका है, आपके क्लासिफिकेशंस का सब कुछ अभी आपके दिमाग में सब फिट बैठ चुका है, तो it's a time to introduce you with this particular. ये मैंने क्यों डिज़ाइन की है और इसका इस डिज़ाइन इस डिज़ाइन मतलब ये ये मैंने आपको क्यों इसको इंट्रोड्यूस मुझे क्यों करना है, सो दैट जो आगे के फाइलम जब आप उनकी एनिमल क्लासेस फाइलम पढ़ोगे आपको इजी हो जाएगा समझना। अब फॉर एग्जांपल In this case मैंने क्या किया, एनिमिलिया लिया, which you are going to learn. ये किंगडम है आपका, उसमें मैंने क्या दिए, दो सेलुलर लेवल। सेलुलर लेवल मतलब जहाँ पे सेल इकट्ठा हो गए पर टिश्यू नहीं बने, उसका एग्जाम्पल है फाइलम पोरीफेरा। उसके बाद टिश्यू ऑर्गन को मैंने एक साथ रखा, फिर मैंने सिमेट्री को किया रेडियल बायलेटरल। फिर उसके बाद अगर रेडियल है तो सिलेंटरेटा एंड टिनोपोरा। फिर उसके बाद without body cavity, with body, with true coelom and without. So these are the class. So depending upon these criteria, the animal kingdom, जो एनिमल का जो किंगडम है, animal Animalia is divided into 10 phylum, from starting from Porifera and ending with Chordata. हमारा जो फाइलम है ह्यूमंस का वो है कॉर्डेटा, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। अब एग्जाम्पल, अभी इसका मैं एग्जाम्पल आपको देती हूँ। अगर मैंने आपको बोला कि कॉर्डेटा के बारे में कुछ फीचर्स लिखो, कैरेक्टरिस्टिक्स लिखो, अगर ये आपको टेबल अच्छे से याद हुई तो आप क्या करोगे, ma'am they, they have coelom, they are coelomates, मतलब उनके पास ट्रू बॉडी कैविटी है, दे हैव बायलेटरल सिमेट्री और उनका क्या है, ऑर्गन लेवल सिस्टम पे काम है, and they are coming from the kingdom Animalia. तो you have to go from here to here, here and you can define 4 characteristics. In addition to that, ये जो सारे फाइलम्स जब आप पढ़ोगे, in addition to that you have to give me examples of each phylum. हम आगे जो आगे की क्लास होगी उसमें एग्जाम्पल्स भी पढ़ेंगे। तो next video will start with first with Chordata, क्योंकि वो बहुत बड़ी, वो बहुत ही डाइवर्सिफाइड है। पहले हम वो सबसे मेजर अपना काम कंप्लीट करेंगे and then from Porifera to Hemichordata we will complete with उनके characters and with a example. So this is something which is given in your text book, kingdom Animalia, body organization, body symmetry, body cavity and phylum. देखो यहाँ पे 10 फाइलम है, जो नेक्स्ट वीडियो में हम कॉर्डेटा स्टार्ट करेंगे। तो what I request all of you कि ये, ये किंगडम, ये जो टेबल है इसको आप अपनी बुक में ड्रॉ करें खुद से। Don't get Google Google download मत करो या स्क्रीनशॉट मत लो। You just draw in your notebook before I will start with Chordata. Chordata start होने से पहले ये सब चीज़ें आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, because when I will speak phylum, कोई भी फाइलम का अगर मैंने बोला radial symmetry, you should immediately know कि वो कौन सी क्लास है और वो कहाँ पे उसका है, किस चीज़ से वो कनेक्टेड है, ये आपको पता होना चाहिए, इसीलिए ये टेबल ड्रॉ करनी है। तो सिंप्लीफाइड, और घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये सारी जो स्पेलिंग्स है, सिलेंटरेटा, पोरीफेरा, एनेलिडा, ऑर्थोपोडा, ये सब जैसे आप नए स्कूल में जाते हो।
तो आपको जब नए दोस्त मिलते हैं, ये कुछ नाम, कुछ लोगों के नाम बहुत डिफिकल्ट होते हैं, बट आप क्या उनसे जब उनसे आप दोस्ती करते हो, उनसे बातें करते हो, you start be being with them, then आप जब उनकी दोस्ती हो जाती है then you start talking with them and ultimately last में क्या होता है, by the end of year you know their name with their घर का नाम, स्कूल का नाम, सरनेम, एवरीथिंग। तो ऐसे ही इनसे हमें दोस्ती करनी है और इनके एग्जाम्पल्स को याद करना है और आपके लिए सिंप्लीफाई हो जाएगा ये चैप्टर। ये चैप्टर बहुत डिफिकल्ट है बट थोड़ा सा इसमें प्रैक्टिस और थोड़ा सा पेशेंस लगेगा इसको सीखने के लिए। तो this is the last slide of today's presentation. So now जैसे हम किसी के घर में इंट्रोडक्शन के लिए गए तो before getting introduce to them we should know something about them. तो मैंने वो जो समथिंग है that is basic of criteria, वो सब आपको ऑलरेडी अब पता चल चुका है। So now you also can meet them and उनके बारे में जान सकते हो, and they are also waiting to meet you all. In next video will start with Chordata और इन सबसे हम एक एक करके मिलेंगे। तब तक के लिए जो वो मैंने आपको टेबल बना के दी है उसको ड्रॉ करो और याद करने की कोशिश करो। Meanwhile, yeah, I know it, it becomes very difficult for you also. Spelling सच में बहुत हार्ड है, बट येस, एग्जाम में हमें अच्छे नंबर स्कोर करने हैं, we have to study और I am there only, so I will, I am going to, I am going to simplify everything for you. So let's start in next video, let's start with Chordata. और अभी आपके लिए सिर्फ एक ही होमवर्क है, उस ये जो ये टेबल है वो पढ़ डालो और अपने बेसिक्स को, ये जो क्राइटेरियाज थे सबको आप रिवाइज कर लो। Thank you.